टीवी नाइन के ग्लोबल समिट में अगनी वीरों पर रक्षा मंत्री का क्या बयान है ये सुनाते हैं अगनी पत् योजना पर युवाओं को किया जा रहा है गुमरा ये कहा है देश के रक्षा मंत्री राजनात सिंग्जी ने नागरिकों में अनुशासन लाना हमारा मकसद ये कहा राजनात सिंग्जी ने एयर चीफ बोले है इंसा का रास्ता कता ही ठीक नहीं एयर चीफ भी इस प्रारे में बोल रहे हैं नेवी चीफ की अपील स्कीम की पूरी जानकारी ले युवा और इसके बाद अपनी कोई राए बनाए सुनाते हैं आपको कि हमारी सरकार ने अगनी पथ योजना परदेश के सामने जो है प्रसुत किया है और यह योजना इस डेश की आरंट फोर्सेज में रिकॉर्ट्मेंट की जो प्रासेस में करांतिकारी बदलाव लेकर आई है अब इसको लेकर कुछ लोगों के द्वारा ब्रांती पैदा की जा रही है अत्वा हो सकता है एक नई स्कीम होने के कारण लोगों के अंदर इसमें कोई ब्रांती पैदा हो रही है लेकिन इस योजना के अंतरगत हमरी सरकार ने सबसे राय परामर्स करने के बाद और वरसों से लगबग डेड़ दो वरसों से लगातार इस बीशे पर हमरे प्रजान मंतरी जी चर्चा करते रहे जो हमारे एक सर्विस्मेन हैं उनके साथ भी चर्चा हुई है एक कंसंसस बनने के बाद ही यह निर्णे लिया गया है कि यानि हम चाहते हैं कि देश के अधिकांस नागरिकों में एक संस अप मिलेट्रिशिप एक डिस्प्लिन का भाव एक अनुसासम का भाव वैलूज के प्रतिक कमिट्मेंट मुल्यों के प्रति उनकी प्रतिवद्धता यह जो है उनके अंदर पैदाओ है अगर उनके मन में को कोई शंका है कि इस स्कीम के पैट उनका भाविश्य क्या रहेगा तो मेरा उनसे यह कहना है कि आप नजदीक वाले एरफोर स्टेशन, मिल्करी स्टेशन, नेवी स्टेशन में जाएं वहां से अधिक जानकारी प्राप्त करें और जो हमने प्रेस रिलीज के दवारा हमने इ उसको गौर से पढ़ें और गौर से समझें इस स्कीम में काफी फाइदे हैं तो उनको यह जानना बहुत जरूरी है कि इस स्कीम से उनको क्या-क्या लाब मिल सकते मेरा मेसेज है कि यह ऐसा प्रोटेस्ट और वालेंट अक्टिविटीज होना ही नहीं नहीं चाहिए उनको इस स्कीम के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहिए और इसके लिए गौर्मन ने भी क्लारिफिकेशन किया है और हमने भी प्रस रिलीस किया है इसके बारे में काफी स्टेट्मेंट्स रिलीस हुए हैं और डिसकर्शन भी हो गए हैं और किसी को अगर कोई डाउट है तो ह हम इसको clarify करने के लिए हम तयार हैं तो यह स्कीम से किसी का opportunity कम नहीं हो रहा है